पेट का टाइट पन गैसेस और लेट्रिन को ना होना यह के सटी के बारे में मैं आज आपसे बातचीत करने वाला इसका क्या मंसिक कनेक्शन हम देखेंगे मेर नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर में मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा व्यस्तन मुक्तितग्यों महाराष्टी में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूँ एक व्यक्ति मेरे पास में आया है उमर करी कोई 40-42 साल की थी मिडियम सक्सेस है बिजिनेस में मतलब घर चलता है ठिक ठाक बिजिनेस चाल वे चोटा सा और उसमें काफी दिन से उसको यह हो रहा कि पेट में नाभी के जाए उसके पास में उसको बहुत टाइट पना आना उ और वहां गैसे सोना और फिर जो गैसे सको आपर चाड़ते और कभी गैसे सब्जाइन से अір राब चाड़ता कि उसको चोटारा जाएंगा ऊधका तो फिर चोटारा आजाएंगा 5 यह कभी वहां बोलता कि वह जो है less tells व्याव हे में चाड़ते और दिमाग में से रह अर द लिमाक काम नहीं करता या फिर वो जो गैसेस है वो गैसेस नीचे जाएंगे गैसेस पास होंगे मगर लैट्रिन नहीं होती और फिर बेचे नहीं होना और कभी परेशानी है मैंने पहले ही बताया है कि पेट के प्राबलम है इसका कुछ ना कुछ मांसी कनेक्शन होता है उसे सब तरह जाके देखिया है सब इंडोस्कोपी कोलोनुस्कोपी सोनोग्राफी ब्लड की जाच स्कैन सब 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 करवा के डॉक्टर लोगों इतने बोला कि पेट में अंदर है यह दवा ले लो ठीक हो जाएंगा ऐसा करके उसको भेज देते थे हाला कि सभी डॉक्टरों की प्रिस्क्रिप्शन में अलप्राजलाम या डाइजीपाम या इमिट्रिप्टिलिन ऐसे दवा ही कॉमन थी जो उसको पूचा कि क्या हो रहा है तो मुले ठीक है कुछ भी न सेंड्रों की है कि लेट्रिन भी साफ नहीं होती गैसिक जाते मगर कॉंस्टिपेशन है और वो गैस उपर आना या नीचे जाना या फिर जलन होना पेट फुलना कड़क पना है पेट दर्थ ऐसा सब उसको सिंप्टम्स थे तो उसको बने बोला कि क्या चल रहा है लाइफ म क्या चिंता है नहीं कुछ तो नहीं है मगर जब काफी सारा डिगिंग किया खुद कम हम जो बोलते हैं तो मालूम बढ़ा कि इसमें काफी सारे इनकंपलिशन्स पिताजी और माताजी के साथ में उसको काफी सारी पढ़ाई करने की इच्छा थी मगर पढ़ाई नहीं करने दिया गर में गरीबी थी तो जल्दी काम करना चालू पड़ा फिर काम करना चालू पढ़ा पैसा थी और फिर शादी कर दो प्र उमर बैलीस साल के अभी क्या पढ़ना हो अगरे तो बाकि लोगों जब देखता है वो तो फिर उसको लगता है कि नहीं मैंने पढ़ाई करनी हैं अभी उसका क्या कर सकते हैं जो भी हुआ वो हुआ जो भी आपके बच्पन में हुआ आपको बड़े मुश्किल से मैट्रिक किया होंगा तो मैट्रिक किया था तो मैट्रिक किया बाद में फिर वह आप नहीं पढ़े तो ठीक है जो भी हुआ हुआ अभी क्या कर सकते है अभी यदि आप उमर के 42 साल में वो जीवन जी रहे है कि 25 साल पहले का या 20 साल पहले का जीवन है कि जब आप मेंट्रिक के बाद में आपको एजुकेशन डिसकंटिन्यू करना पड़ा तो वहां अटके पड़े है तो भी आपका जीवन खराब कर रहे हैं फिर यह तकलीब हो वह पड़े लेखे को हमें देखां हो हिसका देमाग करते हैं कि अंहें आप सब्सक्रण नहीं कर पाए जिए आपया जीवन सब्सक्राख सेब जो भी पढ़ा ही कर सकते हैं अभी क्यों मरने आप रोच वो देखके कि मेरे अतित में ऐसा हुआ था ऐसा नहीं किया अभी आपके सामने हैं जो भी सामने हैं आपके समय जो भी समय आ रहा है जो भी आप जी रहे हो आगे क्या करने हैं उसके बार में सोचो और आगे जो भी कर सकता हूं मैं बहुत अच्छा है डिगरे ले लो ग्रेजुएट हो जाओ जो सीखना ऐसे को भी कॉम्पूटर का जमाना है कॉम्पूटर सीख सकते आप अलग-अलग प्रोग्राम सीख सकते जो चाहे वो कर सकते आपका बिजने सम्वाल के मन में खुशिया लाओ वो आप अतीत में रहेंगे तो दिमाग को तकलिफ होते रहती है तो वो छोड़ दो और जिवन मस्तर जो फस्कलास तो जब हमने सेशन्स किये जब उसके साथ में सैकोटरिपी के उसके साथ उसको मैंने दवाईयं भी दी दवाईयं से उसको काफी सारा अलका लगा नहीं आने लगी अच्छी जो धका राजी थी वो धकारे कम हो गई लेटरिन साफ होने लगी और जब मैंने यह बातचीत किया वारतालाप और कॉंसिलिंग किया उसका जो पास था वो हमने पूरा कंप्लीट किया और उसने फिर उसका फ्यूचर क्रिएट किया जब उसने फ्यूचर क्रिएट के तो उसको मजा आने लगी अभी मेरे को बहुत मजा आ रही है अच्छा मेरा जीवन जीवन जीओंगा एक दिन आया बोले कि मैं ऐसा लगता है मुझे कि मेरा जीवन ही नहीं हो गया बहुत मजा कर रहा हूं बच्चों के साथ में खेलता पढ़ाई कर रहा हूं और जीवन में बहुत मजा रहा है काफी लोगों को ऐसा प्रॉब्लम होंगा कि वह अतीव में अटके होंगे यह लोगों को आप चुरू शेयर करो वीडियो ताकि लोग अपना अतीव पूरा करेंगे उसमें अटके रहेंगे नहीं और फ्यूचर क् करने के लिए सब्सक्राइब करने के लिए लाग्क करने के लिए बार वार हमारी देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू झाल, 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 झाल